आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
अगर हम यहाँ देखें तो क्वेश्चन हमसे कह रहा है high milk yielding cross bred Frieswal cow is the product of, कि जो Frieswal cow है जो हमारे को हाई मिल्क यील्ड करती है वो किन दो के बीच का क्रॉस है। तो अगर हम देखें जो हमारी Frieswal cow है, Frieswal cow, तो अगर हम देखें तो ये दो डिफरेंट स्पीशीज के बीच में ब्रीड करने के बाद फॉर्म हुई है। तो अगर हम देखें तो इस ये जो इनके नाम होते हैं अगर दो डिफरेंट से हो बन के बनते हैं तो ये जिन जो पेरेंट होते हैं उनके नाम के इनिशियल्स को मिलाकर फिर इनका नाम रखा जाता है। तो अगर हम देखें तो जो ये क्रॉस हुआ है इस काउ को प्रोड्यूस करने के लिए वो हुआ है हमारा फ्रीशियन और साहीवाल के बीच में। तो अगर हम बात करें हमारी फ्रीशियन काउ की, तो जो हमारी फ्रीशियन है वो हमारी मिलती है हमारे को फ्रीशियन और साहीवाल। तो जो हमारी फ्रीशियन है वो हमारे को मिलती है फ्रीजलैंड, फ्रीजलैंड और हॉलैंड में। और वैसे ही अगर हम बात करें साहीवाल की, तो हमारी जो साहीवाल है वो एक इंडियन ब्रीड है जो कि पंजाब में मिलती है। तो इन दोनों के बीच में ब्रीड करने से हमारे को Frieswal cow मिली, जिसमें से हमारा Frieswal में फ्रीज फ्रीशियन में से आया और वाल साहीवाल में से आया। और अगर हम देखें तो जो ये Frieswal cow है हमारी, उसमें फाइव बाय एट जो कैरेक्टर्स हैं वो हमारे Frieswal के हैं, मतलब, अ, फ्रीजियन काउ के हैं। Five by eight characters Friesian के हैं और रेस्ट थ्री बाय एट जो कैरेक्टर्स हैं वो साहीवाल के हैं। मतलब फाइव बाय एट जो Frieswal cow है वो फ्रीशियन है और थ्री बाय एट साहीवाल है। तो अगर हम ऑप्शंस देखें तो हमें पता चलेगा ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का आंसर होगा, क्योंकि अभी हमने देखा जो Frieswal cow है वो फ्रीशियन और साहीवाल के बीच में क्रॉस करने के बाद हमें मिली है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।